तो अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिस से आपको हमारी अनवली वीडियो की जनकारिया मिलती रहेगी दोस्तो आज हम आपको एक कैसे औस्दी से परिचित कराएंगे जो आपके सफेद दाग को नश्ट कर देता है आपके सफेद दाग को अच्छा कर देता है और तोचा को कुमल बना देता है इसके साह साथ मदुम्य की बिमारी हो तो उससे कंट्रोल कर देता है किड्नी और कर सकते हैं इसके सेवन से पाचन तंत्र यानि की पेट के सभी विकार दूर होते हैं और कहा जाता है अगर हमारा पेट सही है कब जय नहीं होता है तो हमसे बिमारिया को सो दूर रहती है इसका सेवन करने से अरक्त चाप सही रहता है जिया दोस्तों आज आज आपको एक ऐसे पोधे के बारे मताएंगे जब को सरक के किनारे खेत खलियानों में खाली पड़े मैदान में बहुत यसानी से मिल दाता है और यह घास पहले भी उतना कारिगर था जितना की आज है जिहां आज हम बात कर रहे हैं रसभरी के बारे में जिहां अक्सर आपने इसे देखा होगा स इसके फल के अंदर बहुत सारे बीज होते हैं दोस्तो इसका सेवन करने से आप बहुत सारे समस्याओं को खत्म कर सकते हैं तो चलिए जानते हैं बिस्तार से इसके फायदक बारे में और दोस्तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को पूरा जरूर देखें पाचन तंतर की समस्या हो इसके पत्यों का काढ़ा बना कर पीने से पाचन तंतर मजबूत होता है पेट में गैस बनता हो कब्ज होती हो तो आप उसे खत्म कर सकते हैं इसके सेवन से पाचन तंतर सुचारू रूप से कारे करता है आपको भूख भी लगती है बनाकर सेवन करने से लाब होता है सफेद दाग इससे हमारा चेहरा, हमारा सरीर बहुत यदा खराब लगता है तो इसके पत्यों का लेप लगाने से सफेद दाग में आराम मिलता है मधूमेह, रसभरी के पंचांग यानि के फल, फूल, जड़, ताना का काढ़ा बनाकर पीने से डाबेटीज में आराम मिलता है किड्नी और लिवर की समस्या जिहां, इसके फलों का सेवन करने से किड्नी और लिवर स्वस्त रहते हैं आप चाहें तो आप इसके पत्यों का काढ़ा मना कर कभी पी सकते हैं इसे रक्त चाप सही रहता है किड़नी और लीवर की बीमारी भी नहीं होती है लेकिन गर्भोती वास्तान पान कराने वाली महिलाओं का इसका सेमन नहीं कराना चाहिए तो दोस्तों कैसी लगी आज यह जनकारी हमें कमेंट करके जरूर बताएं इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें हम आपसे जल्दी जूरते हैं किसी और नहीं जनकारी के साथ तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार दोस्तों